मैं कार्तिकेय पांडे आप सभी का स्वागत करता हूं घटना चक्र के यूट्यूब चैनल पे। आज इस नए सीरीज में आप सभी का स्वागत है। इस सीरीज का नाम है नोटिफिकेशन विथ घटना चक्र। आज मैं आपके सामने उपस्थित हुआ हूं एक नोटिफिकेशन को लेके, जो कि मेरे जो छोटे भाई हैं और बहुत सारे जो छात्र हैं उनके बीच में खुशी और उल्लास का, उल्लास का माहौल है, जिसमें आपको देखने को मिलेगा SSC MTS। बहुत सारे बच्चों ने इसका लंबे समय से इंतजार किया था कि सर नोटिफिकेशन कब आएगा, तो वो समय अब खत्म हो चुका है, नोटिफिकेशन आउट हो चुका है। तो हम बात करेंगे आज मल्टीटास्किंग स्टाफ एंड हवलदार। जैसा कि आपको पता है कि SSC MTS में SSC MTS के साथ साथ हवलदार का भी एग्जाम होता है। आज हम बात करेंगे कितनी पोस्टें हैं, कितनी पोस्ट है, क्या एज लिमिट है, क्योंकि मेरे बहुत सारे जो युवा साथी हैं, बहुत सारे नए बच्चे होते हैं जिनके अंदर जिज्ञासा होती है कि सर एज लिमिट क्या है, क्या मैं फॉर्म भर सकता हूं, सर कब से फॉर्म भरने का डेट स्टार्ट है, क्या लास्ट डेट है सर, सर इसका फी कितना लगता है। तो इन सारी जानकारियों को हम लोग एक ही सेक्शन में जो है देखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं कि फॉर्म जो SSC MTS हवलदार का कब से स्टार्ट हो रहा है। सबसे पहला क्वेश्चन कि सबसे पहले सर एग्जाम फॉर्म भरना कब से स्टार्ट हो रहा है। तो date of submission of online application 27 जून। बच्चों डेट स्टार्ट हो गया है, जल्दी से जाइए और फॉर्म को आप फिलअप करिए, वेट बिल्कुल मत करिएगा कि बाद में मैं भरूंगा। 27 जून से आपका फॉर्म भरना स्टार्ट हो गया है, एक महीने से ज्यादा आपको समय मिलेगा, 31 जुलाई तक, 31 जुलाई तक आपको जो है समय मिलेगा, ठीक है। लेकिन हमें वेट नहीं करना कि मैं सर लास्ट में भरूंगा, तुरंत फॉर्म स्टार्ट हो गया, भरना शुरू कर दीजिए। तो लास्ट डेट का हमने बात किया आपसे कि जो है 31 जुलाई तक हम लोग इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, बट हम जल्दी करेंगे। लास्ट डेट आप जो है पेमेंट यदि आपका फंस जाता है किसी कारण से 31 तारीख को नहीं हो सकता है, तो आप 1 अगस्त तक भी कर सकते हैं, बस केवल पेमेंट होगा, फॉर्म नहीं। आगे हम बात करें तो यदि जो एग्जामिनेशन की बात है, आपको अब से ही जो है कमर को जो है कस लेना है, क्योंकि एग्जाम जो है आपका अक्टूबर और नवंबर के बीच में होने वाला है। बहुत ही शानदार पोस्ट है और आपके लिए कम से कम उम्र में जो है बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, इसको आप जो है भुना सकते हैं। तो एग्जाम कब होगा? तो एग्जाम का भी डेट आ चुका है कि अक्टूबर से नवंबर के बीच में होगा, तो आप तैयार हो जाइए। यदि आपको फॉर्म भरने में किसी भी प्रकार की दिक्कत आती है तो आपके लिए टोल फ्री नंबर दिया गया है, इस पे आप कॉल कर सकते हैं। ये नंबर आप देख रहे हैं, तो आपके सामने एक नंबर दिया हुआ है, इस पे आप कॉल कर सकते हैं। यदि आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी चीज़ आपको समझ में ना आ रही हो, तो आप इस पे क्या कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, ठीक है। आगे यदि हम बात करें तो multitasking multitasking non technical staff का एग्जामिनेशन है, जिसमें कि आपको पता है कि कौन कौन से ड्यूटी होते हैं, आपने इसके बारे में सुन रखा होगा। हम लोग बात करेंगे वैकेंसी कितनी है। बहुत सारे बच्चों के अंदर ये जिज्ञासा होता है कि सर बताइए पोस्ट कितना है, कितने पे फॉर्म भरा जाएगा। मैं आपको बता दूं एमटीएस नॉन टेक्निकल में जो है फॉर्म भरा जाएगा 4887 पोस्ट हैं। कितने पोस्ट हैं? नॉन टेक्निकल, जो बच्चा जो है नॉन टेक्निकल है वो केवल क्लास टेंथ पास है, वह उसके लिए पोस्ट है 4887। हवलदार, हवलदार में जैसा कि आपको पता है कि नाम से ही पता चलता है, इसमें आपको फिजिकली फिट होना चाहिए, आपकी रनिंग और वॉकिंग अच्छी होनी चाहिए। तो अगर आप हवलदार बनना चाहते हैं, यदि आपका सपना है हवलदार बनने का, तो आपके लिए भी जो सुंदर और सुनहरा मौका है, जिसमें पोस्ट की संख्या है 3439। तो कितने हवलदार की संख्या है? 3439। तो आपको पता चल गया कि 4887 एमटीएस का है, और जो है हवलदार यदि आप बनना चाहते हैं तो आपके लिए 3439 पोस्ट है। ठीक है, पोस्ट के बारे में हम लोगों ने जान लिया। ठीक है, तो जैसा कि आपको पता है कि जो रिजर्वेशन है S C, S T, O W S, E W S, इन सब में आपको जो है रिजर्वेशन भी देखने को मिलेगा। तो इसके आगे हम बात करते हैं कि देखिए मल्टीटास्किंग में आपको एस सी एस टी को रिजर्वेशन मिलेगा और एज में कितना छूट होगा वो सब अभी हम आगे बात करेंगे। ठीक है, हवलदार में भी आपको छूट है। नेशनलिटी आपको पता है, राष्ट्रीयता आप भारत के होने चाहिए, या जो है आ, कुछ नेपाल को भी छूट है और भूटान के आप जो अगर नागरिक हैं तो आप भी फॉर्म को भर सकते हैं। ठीक है, एज लिमिट सबसे जो है मोस्ट बच्चों का जो क्वेश्चन होता है कि सर एज लिमिट बता दीजिए, क्या मैं फॉर्म फिलअप करने के योग्य हूं कि नहीं, क्या सर मेरी एज ज़्यादा तो नहीं हो गई है, या सर मेरी एज कम तो नहीं हो गई। तो मैं आप इसी डाउट को क्लियर करता हूं कि the circular data of age of जो है reckoning is fixed as a one eight. तो जो आपका डेट ऑफ बर्थ काउंट किया जाएगा वह 1 अगस्त 2024 से काउंट किया जाएगा। कब से? 1 अगस्त 2024 से। ठीक है, 1 अगस्त 2024 से आपका डेट ऑफ बर्थ काउंट किया जाएगा। 18 से 25 साल candidate born not before 2/8/1999, मतलब आपका जन्म जो है 2 अगस्त 1999 से जो है पहले का नहीं होना चाहिए, एंड not later than, और आपका जन्म दो हज़ार एक अगस्त दो हज़ार छह के बाद का नहीं होना चाहिए एमटीएस के लिए। यदि आप एमटीएस का फॉर्म भरते हैं तो आपका डेट ऑफ बर्थ जो है 2 अगस्त 1999 से पहले का नहीं होना चाहिए और एक अगस्त 2006 के बाद का नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपका जो है 2 अगस्त को भी डेट ऑफ बर्थ होगा तब फॉर्म को नहीं भर पाएंगे। तो यह बहुत मोस्ट, अ, अ, क्वेश्चन बच्चों का रहता है। और आप यदि हवलदार के लिए भरते हैं तो आप जो है 18 से 27 साल तक भर सकते हैं, जिसमें इसने दे रखा है कि 2 अगस्त उन्नीस सौ संतानवे से आपका पहले डेट ऑफ बर्थ नहीं होना चाहिए और फिर वही कि 1 अगस्त 2006 से बाद का नहीं होना चाहिए। इस बात को आप समझ पा रहे होंगे। आपको पता है रिजर्वेशन एस सी एस टी के लिए 5 साल और जो ओबीसी के लिए 3 साल ऐसे करके दिया हुआ है, आप इसको देख भी सकते हैं। इसमें जो है विशेष करके जो एक्समैन हमारे हैं, सर्विसमैन, उनको भी जो है कुछ छूटें दी जाती हैं, तो वो करके आप पूरा डिटेल पढ़ लेंगे, क्योंकि हमारे बहुत सारे बच्चे जो होते हैं वो एक्समैन नहीं होते। तो आइए ये सब चीज़ें आप जो है इसको मैं वेबसाइट पे दे दूंगा, आप इसको पढ़ लीजिएगा। जो मेन मेन चीज़ें मैं आपको वो बता देता हूँ, ठीक है। और आपके पास जो है आपका जो सर्टिफिकेट है टेंथ का वो 1 अगस्त तक होना चाहिए, क्योंकि आप फॉर्म भरते समय दिया है ना कि आपके पास रिजल्ट खुद होना चाहिए, आपके पास आपका हाई स्कूल का मार्कशीट आपके पास होना चाहिए, तभी आप फॉर्म भर सकते हैं। How to apply, सबसे बड़ा जो है एसएससी ने भी क्या किया है, चेंज कर दिया है थोड़ा सा अपने जो है, uh, जो उसका पहले वेबसाइट था, अब वेबसाइट में थोड़ा चेंजिंग हो गया है। How to apply, तो all the candidates who wish to apply, जो कैंडिडेट इच्छा रखते हैं अप्लाई करने का फॉर्म को, उनको जो है ओटीआर करना होगा। जो पुराने ओटीआर हैं वो काम नहीं करेंगे, आपको नया ओटीआर करना पड़ेगा। यदि आपने नया किया हो 2024 में तो कोई बात नहीं, यदि आप जैसे पुराने स्टूडेंट हैं, आपका ओटीआर पुराना वाला है तो आपको नया करना होगा, ठीक है। और आपका एप्लीकेशन ऑनलाइन ही भरा जाएगा जैसा कि आपको पता है, और पेमेंट भी आपका ऑनलाइन ही होगा, ऑफलाइन का कोई चांस है ही नहीं। और इसमें फोटो के लिए कुछ बात किया गया, विशेष करके आपको फोटो पे ध्यान रखना है, अदरवाइज आपका जो फॉर्म है वो रिजेक्ट हो जाता है और बच्चे परेशान हो जाते हैं। इतने सपने सजाते हैं, प्रैक्टिस करते हैं और दिन रात मेहनत करते हैं, लेकिन उनका फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है यदि उनका फोटो सही नहीं होता है तो। फोटो आपका लाइव लिया जाएगा, मोबाइल या कैमरे के द्वारा जो है फोटो आपका लाइव कैप्चर होगा। जैसे पहले हम फोटो खींचकर जो है लगाते थे वैसे नहीं लगेगा, आप फॉर्म भरेंगे उसी समय फोटो का ऑप्शन आएगा, आपका लाइव जो है फोटो लगेगा। फोटो के लिए क्या-क्या इसने इंस्ट्रक्शन दे रखा है, find a place with good light and a plain background. तो इसने बता रखा है कि एक अच्छी लाइट हो और प्लेन बैकग्राउंड, बहुत ज्यादा चमकीला और जो ऐसा कुछ ना हो, प्लेन बैकग्राउंड हो, अच्छी लाइट आपके चेहरे पे आ रही हो। Ensure the camera is at your eye level before taking the photo. आपको ये इंश्योर करना होगा कि जो आपका आई है वो लेंस, कैमरे के लेंस से जो है मिलता हो, एकदम बराबर पे हो। और position himself directly in front of the camera and look straight ahead. आगे आपको देखना है और सीधा देखना है, मतलब फोटो इस प्रकार से कुछ आना चाहिए, जैसे मैं खड़ा हूं तो ऐसे आपका फोटो बैकग्राउंड पीछे जो है प्लेन हो, लाइट अच्छी आती हो और आपको कैमरे पे देखना होगा, ठीक है। वही फोटो आपके फॉर्म में चला जाएगा और जब आप एग्जाम देने जाएंगे एडमिट कार्ड में वही फोटो छपकर आएगा, ठीक है।
तो आपको फोटो पे ध्यान रखना है, क्योंकि मेरे बहुत सारे, मैंने जाना, मेरे बहुत सारे छोटे भाई हैं जो पहली बार एग्जाम देने जा रहे हैं, पहली बार फॉर्म को भर रहे हैं, यही गलती वो बार-बार करते हैं। तो हम नहीं चाहते कि हमारे छोटे भाइयों के साथ यह गलती हो। चश्मा लगा के बिल्कुल फोटो नहीं खींचना है, जो कि साफ-साफ मना किया है। Candidate should not wear a cap, आपको कैप नहीं पहनना है, मास्क नहीं पहनना है, ग्लासेस जो है आपको चश्मा नहीं लगाना है, और हेडफोन, ब्लूटूथ ये सब चीजें नहीं होनी चाहिए। आप नीट एंड क्लीन हो अच्छे से, ठीक है। तो एप्लीकेशन फीस जैसा कि आपको पता है कि एस सी एस टी और जो है जो फीमेल होती है आल कैटेगरी, उनके लिए फ्री होता है, बाकी सबके लिए सौ रुपये, ठीक है। Women candidate and the candidates belonging to schedule caste, S C, S T और जो है डिसेबल पर्सन के लिए, एक्स मैन के लिए क्या होता है, फ्री होता है, पेमेंट बिल्कुल नहीं करना होता है। आप जनरल ओबीसी है तो आपको पेमेंट होता है सौ रुपये, ठीक है। और फी जो आपका है वो ऑनलाइन ही पेमेंट होगा और किसी भी तरीके से नहीं। और आपको जो है सेंटर यहाँ पे दिए हुए कुछ एग्जामिनेशन के लिए, आप जिस स्टेट से हैं, जिस जगह से वीडियो को देख रहे हैं, वह आपके लिए आपको जो है आपके स्टेट में ही एग्जाम सेंटर दिया हुआ है। आप पहले ही फॉर्म भरने से पहले देख लीजिए कि आप कहाँ पे सूटेबल हैं, कहाँ पे आपको जाने में दिक्कत नहीं होगी। वहाँ पे अपने जो है बिहार, उत्तर प्रदेश और जो इस तरीके से चीज़ें दी हुई हैं, आप अपने हिसाब से सेंटर को चूज कर लें, ठीक है। सेंटर आप अपना देख लीजिए कहाँ पे आपको नज़दीक पड़ेगा, वहाँ पे आप सेंटर को चूज कर सकते हैं, ठीक है। स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन या मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग से आपको समझना चाहिए कि स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन क्या है। तो for the post of MTS the examination will consist of a computer based examination. जैसा कि आपका एक जो एग्जाम होने वाला है वो कंप्यूटर होगा, मतलब ऑनलाइन पे एग्जाम होगा, ऑनलाइन एग्जाम होगा। And for the post of havildar examination will be consist of CBE and physical efficiency. तो आपका एमटीएस के लिए तो केवल सीबीटी एग्जाम है, लेकिन आप हवलदार बनना चाहते हैं तो आपको फिजिकल टेस्ट भी देना होगा ना। वो फिजिकल टेस्ट के बारे में हम आगे बात करेंगे। जो आपका परीक्षा होगा वो जो है कंप्यूटर पे होगा और हिंदी, इंग्लिश और उसके बाद तेरह रीजनल लैंग्वेज में होगा, तेरह जो है क्षेत्रीय भाषाओं में भी होगा। तो आप जो है कोई भी डाउट हो आप बता सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन की, कि जो परीक्षा होगा उसमें क्या-क्या पूछा जाएगा। हालांकि मैं अगले ही सीरीज में एक सीरीज हमारा स्टार्ट होने वाला है नया, कि syllabus with smart strategy, syllabus with smart strategy. मैं आपको एक अलग से वीडियो बना के बताऊंगा कि सिलेबस को कैसे पढ़ें, क्या पढ़ें, कहां कहां से पढ़ें, क्या ना करें, क्या करें, तो हम लोग एक अलग से वीडियो में बात करेंगे। अभी मैं आपको बता दूं कि जो आपका एग्जाम होने वाला है वो दो सेक्शन में होने वाला है। पहले दो सेक्शन में नहीं होता था, पहले एक सेक्शन में होता था, अब दो सेक्शन में होने वाला है, सेक्शन वन और सेक्शन टू।
सेक्शन वन में क्या होगा, न्यूमेरिकल एंड रीजनिंग। तो मैथ और रीजनिंग आपके जो है बीस बीस क्वेश्चन, ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चन आएंगे 45 मिनट के लिए। 45 मिनट में आपको जो है 40 क्वेश्चन सॉल्व करना है, जो कि 20 क्वेश्चन आपको 60 मार्क्स दिलाएगा और 20 क्वेश्चन आपको 60 मार्क्स। ठीक है, आप समझ पा रहे हैं कि सेक्शन वन एग्जाम होगा। सेक्शन वन एग्जाम में जो है आपके 40 क्वेश्चन आएंगे। आपके पास समय कितना होगा, 45 मिनट्स। और जो बच्चे एलिजिबल नहीं है उनके लिए कितना होगा, 60 minute for candidates eligible for scribe as a per para 8। तो यदि जो विकलांग हैं या जो जिनके जो दिव्यांग हैं उनके लिए जो है थोड़ा समय एक्स्ट्रा दिया जाए, क्योंकि वो, अ, दिव्यांग है। तो आपको पहले सेक्शन में 20-20 क्वेश्चन करके मिलेगा, मतलब जो है 40 क्वेश्चन, और वह 120 नंबर का होगा। अगला जो सेक्शन है जनरल अवेयरनेस, मतलब आपको जनरल नॉलेज और इंग्लिश का पेपर होगा, जिसमें आपको 25-25 क्वेश्चन होंगे, 75-75 मार्क्स मिलेगा। यह भी 45 मिनट का होगा। पहले पेपर एक साथ होता था, अब पेपर दो सेक्शन में होगा। पहला 45 मिनट में आपको मैथ और रीजनिंग करना होगा। मैथ रीजनिंग कर लेंगे तो विंडो आपका जो कंप्यूटर होगा खुद ही बंद हो जाएगा, फिर दोबारा वो स्टार्ट होगा। तो जैसा कि लिखा है, computer based examination will be conduct into two section, और section one line से, uh, first and second on the same day and the both section will be, uh, mandatory. तो आपको दोनों सेक्शन में ही एग्जाम देना है। आप ऐसा नहीं कि पहला देकर छोड़ देंगे दूसरा नहीं देंगे, या दूसरा देंगे पहला, ऐसा कुछ नहीं है। आप दोनों ही एक साथ ही देंगे, एक ही दिन पे होगा। The candidate will get 45 minutes to complete section 1। Candidate को 45 मिनट मिलेगा पहला सेक्शन पूरा करने के लिए। On the completion of 45 minute section will one be automatically close. तो जो सेक्शन 1 है वो 45 मिनट बाद खुद ही बंद हो जाएगा। सेक्शन 2 स्टार्ट होगा इमीडिएटली, तुरंत ही। ऐसा नहीं कि आपको आराम करना है, लंच करना है, पानी पीने जा जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं करना है। आपको तुरंत वहीं बैठे रहना है। आपका दोबारा पेपर जो है स्टार्ट होगा। Immediately after completion of section 1, section 2, section second will be start, section second will also be for 45 minute और सेक्शन बी भी आपका 45 मिनट का ही रहने वाला है। कंप्यूटर पे वो भी एग्जाम होगा। ठीक है, अब आपको इसमें मैथ में क्या-क्या पढ़ना है इसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा जिसमें हम लोग बात करेंगे। ठीक है, थैंक्स फॉर वाचिंग घटना चक्र। घटना चक्र देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।